दोस्तो मैंने अपने Redmi Note 5 Pro में इस्टॉल किया है लेटेस्ट.OS वर्जन 2.4 और यहाँ पर आपको किस्टमाइज फ्लस टॉक एंडॉड का एक्स्प्रेंस मिलता है और देखते हैं आगे इस OS में आपको क्या-क्या देखने को मिलता है दोस्तो आब तक आपने अपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब किजे उसके बाद इस बेल को भी प्रेस करें अपनी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो हम चलते हैं इसके सेटिंग में और यहापे दोस्तो अबाउट फोन में हमें देखने को मिलता है .OS version 2.4 और यहापे आप देख सकते हो .OS, Xiaomi, Realme 05 Pro, 8.1 और version 2.4 तो यहापे दोस्तो यहापे आपको बहुत सारे यहापे information मिल जाएंगे OS information में चलते हैं तो यहापे देख सकते हो आपको OS unofficial मिलता है पर कापी stable है 8.1 और यहापे दोस्तो Android security patch level आपको अगरे 5 का देखने पर मिलता है तो यहापी कमाल की बात है तो देखते हैं दोस्तो इस OS के फटापट यहापे यहाप फीचर्स हमें देखने को मिलता है तो यहापे दोस्तो apply theme में जाते हो और यहापे customize overlay colors करते हो तो यहापे दोस्तो आपके जो यह सेटिंग के जो इंटरफेस है यहापे चेंज हो जाएगा यहाँ से तो यहापे मैं आपको करके दिखा देता हूं overlay और यहापे black करता हूं और यहापे select करता हूं तो उसके बाद यहापे यहापे color change हो जाएगा तो यहापे आप देख सकते हो जैस्ट सेटिंग और यहापे notification toggle यहापे change हो चुका है और यहापे दोस्तो अंदर के settings भी और इसका background थे कि यहापे फूरा complete यहापे change हो चुका है तो यहापे दोस्तो ऐसे आप customize कर सकते हो दोस्तो यहापे only status ौरे आप कमेट नियुक्त सस्कोंजस कर सकते हो तो यहाप आप करंश कर सकते हो तो यहापे देख सकते हो एधार स्चिज कर सकते हो चुरोच कर सकते हो तो यहापे जालतों मैं इसको transparent बpielt जोप्तियों हो चुका है उसके बाद दुस्तों यहाँ पर और भी शारी टिक से चोटी-चोटी मेक्स, असेंड कलर साइट वाला इभी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो यहाँ पर फट उपर से बाता देता हूं कि एक्स्प्लेंग करोंगा तो यह वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा तो यहाँ पर फिर टेटस बार है यहाँ बहुत सारी ओप्शन आप यहाँ पर आड कर सकते हो क्लॉक एंड डिटेल में तो यह राइट ऑला क्लॉक आप लेप्ट में कर सकते हो तो यहाँ पर देखिए तो ऐसे आप कस्टमाइज कर सकते हो इस ओएस में तो और दोस्तों और आपको लेयाओट का भी ऑप्शन मिलता है उसके बाद दूस्तों यहाँ पर बात करते हो यह यहाँ पर दूस्तों बहुत सारे और आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलते हैं सिस्टम के बटन्स और कापी यहाँ पर अप्शन आपको मिल जाते हैं हर एक ऑप्शन यहाँ एक सेटिंग्स यहाँ पर भी दूस्तों देख सकते हो तो यहाँ पर हर एक सेटिंग्स आपको बस option नहीं मिलते हैं और बस system इतने हैं दोस्तो तो ऐसे कुछ यह stock entered हो कि आपको यहाँ पर customization option में जाते हैं दोस्तो इस ROM का battery backup भी कापी ठीक है आपको use करने के बाद थी पता चलेगा उसके बाद नीचे आपको storage और बहुत सारे setting option मिलते हैं और system में दोस्तो यहाँ पर आपको और एक extra feature मिलता है जो है दोस्तो डॉस OTA तो इस OTA में आपको OTA update मिलेगे जैसे आप normally Yama UI के जो update install करते हो इसी दोस्तो इस OTA में update install कर सकते हो इसके बाद जिस्तो यहाँ पर बात करते हैं यहाँ डाइलर की तो यहाँ जिस्तो OTA का कोई bug नहीं है calling जो से हो जाता है camera कोई bug नहीं है और यहाँ जिस्तो आप देख सकते हो आप camera से photo की सकते हो अधरोज जिस्तो एक setup पर जो भी पोर्स अवेलेबल है यहाँ यहाँ के स्टॉक कैमरा एप और भी दूस्तो इसमें फ्लैश करके आप यूज कर सकते हो उसके बाद दूस्तो मैं यहाँ पर गूगल कैप्स इस्टॉल नहीं किये तो इसलिए यहाँ पर गूगल कैप्स नहीं आरे आपको सेपरे के लिए बहुत सारी वीडियो बनाने वालों तो अपने चैनल को सब्सक्राइब करके जोर रखना थैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं रिक स्टूडियो में